हेलो दोस्तों, ना हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी ने बताया है कि हमें मिलेट्स ज़रूर खाने चाहिए। ये काफ़ी ज़्यादा पौष्टिक होते हैं और हमारे बच्चों के हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होते हैं। तो आइए बिना देरी किए हुए इस रेसिपी को बना लेते हैं। तो यहाँ पर एक कोई बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें एक कप रागी का आटा ले लेंगे। ये देखिए रागी का आटा है तो इसे हम बर्तन में डाल देंगे। उसके बाद उसी कप से हम एक कप दही ले लेंगे, उसे भी उसमें डाल देंगे। करना क्या है कि इन दोनों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, आज की जो हमारी रेसिपी है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी बनने वाली है। तो बस यहीं पर करना क्या है, थोड़ा सा पानी डाल देना है और फिर इसे अच्छे से फेंट लेना है। दोस्तों, हमारे प्रधानमंत्री जी ने हमें बताया है कि रागी और ज्वार, बाजरा ये सब चीज़ें हमें खुद भी खानी चाहिए और अपने परिवार में सबको खिलाना चाहिए। बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है, उनका ब्रेन अच्छे से विकास करता है। तो ये देखिए, इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। तो यहीं पर करेंगे क्या, एक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अगर बच्चों को पसंद है तो डालिए, नहीं तो फिर मत डालिए। एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे, थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। बस अब करना क्या है, इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों देखिए, इसी तरीके से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप जो है इसे अपनी रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसमें सूजी डालना चाहते हैं तो एक कप यहीं पर सूजी डाल दीजिए, थोड़ा सा पानी और डाल लीजिए और इसे अच्छे से फेंट लीजिए। बस तो अब इसे अच्छे से फेंट लेंगे और इससे अपनी रेसिपी को बनाकर तैयार करेंगे। आप चाहें तो यहीं पर दो चुटकी बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सोडा वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। तो इसे 10 मिनट के रेस्ट पे रखेंगे और 10 मिनट के बाद देखिए थोड़ा सा सूखा लग रहा था तो थोड़ा सा पानी डाल दिया है और ये अपनी रेसिपी बनाने के लिए तैयार है। तो बस इसी से हम गर्मा गर्म अपनी रेसिपी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों ध्यान रखिए, इस घोल को हमें ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला नहीं करना है, बिल्कुल इसी तरीके का घोल बनाकर तैयार करना है। तो चलिए चलते हैं तवे की तरफ। तवा हमारा अच्छा गर्म है, उस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे और देखिए इस तरीके से बैटर लेंगे और अच्छे से फैला लेंगे। छोटा वाला कलछी लिया है, उसी से दो कलछी बैटर डालेंगे और इसी तरीके से जैसे हम चीला फैलाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से फैलाकर तैयार कर लेंगे। गैस की फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं रखना है। तो बस यहीं पे करना क्या है, इसे दो मिनट के लिए ढक देना है और दो मिनट के बाद जब हम खोलेंगे तो देखिए इस तरीके से इसके ढक्कन पे बबल्स आ गए हैं। तो अब इसे खोलेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या बटर स्प्रेड कर देंगे।
तो ऑयल या बटर आपको जो भी पसंद हो वो डाल दीजिए, फिर इसे एक मिनट के लिए ढक दीजिए। और जब आप एक मिनट के बाद इसे खोलेंगे तो देखिए यह अच्छे से एक साइड से सीख गया है तो इसे दूसरी साइड भी पलट लेंगे। तो दोस्तों ये लीजिए, ये देखिए सीख गया है। तो इसे हम एक से दो बारी उलट पलट कर अच्छे से सेक लेंगे ताकि यह कच्चा न रहे। और ये लीजिए दोस्तों हमारा जो है रागी का चिला बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर करें। और आपको यह रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो आप भी प्रधानमंत्री जी के कहे अनुसार अपने बच्चों को ऐसी रेसिपी बनाकर ज़रूर खिलाएँ। एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक।